करेंगे general science यानी सामान्य विज्ञान के Top 20 Quiz के बारे में, और इस सीरीज का होने वाला है पार्ट नंबर 22, यानी 22वां भाग होने वाला है। इसके पहले 21 भाग अगर आप देखने चाहते हैं तो चैनल पर जाइए, वीडियो वाले कॉलम में जाकर आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तो ये बनी होती है लिपिड और प्रोटीन की, यानी जो प्लाज्मा झिल्ली होती है लिपिड और प्रोटीन। नेक्स्ट नंबर 2, कोशिका भित्ति का प्रमुख अवयव होता है, यानी कोशिका भित्ति का प्रमुख अवयव क्या होता है? तो होता है सेल्यूलोज, कोशिका भित्ति का। ध्यान रखना आपको। नंबर 3 है, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? तो ये होती है बैंगनी की। और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसकी तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है, तो वो होती है लाल की, क्योंकि लाल कलर दूर से ही चमक जाता है, इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है। अगर यहीं से क्वेश्चन आता है किस रंग का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है, तो ये होता है बैंगनी का, और सबसे कम होता है प्रकीर्णन लाल का। नंबर 4 है, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है, तो ये होता है धूल कण। वायुमंडल में जो प्रकाश का विसरण होता है, जो फैलाव होता है, किसके कारण होता है? धूल कणों के कारण। नेक्स्ट नंबर 5, लाल चींटियों में अम्ल पाया जाता है, ये आपसे इनके डंक में पूछ सकता है, तो ये पाया जाता है फॉर्मिक अम्ल, फॉर्मिक एसिड। नंबर 6 है, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है? ये होता है लाल रंग का। मैंने ऊपर आपको बताया सबसे कम बैंगनी का और सबसे ज़्यादा होता है लाल का। अगर प्रकीर्णन की बात आएगी तो सबसे कम लाल का प्रकीर्णन होता है और सबसे ज़्यादा होता है बैंगनी का। नेक्स्ट है नंबर 7, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है, तो यह है ऑक्सीजन। और दूसरा सबसे अधिक जो तत्व पाया जाता है मानव शरीर में वो होता है कार्बन। नेक्स्ट है, रुधिर किस प्रकार का ऊतक है? तो ये होता है संयोजी ऊतक, यानी रुधिर क्या होता है? रक्त, यानी कि खून किस प्रकार का ऊतक है? संयोजी ऊतक। नेक्स्ट है, किस जंतु में तंत्रिका तंत्र नहीं होता? तो अमीबा। अमीबा में जो है तंत्रिका तंत्र नहीं पाया जाता है। नंबर 10 है, मधुमक्खियों के प्रजनन एवं प्रबंधन को कहते हैं, तो इसको कहते हैं एपीकल्चर, मधुमक्खियों के प्रजनन और प्रबंधन को। नेक्स्ट है, किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं या कहा जाता है? तो ये होता है एड्रेनलिन। एड्रीनलिन को आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है। नंबर 12 है, रक्त के स्कंदन में कौन सहायता करता है? तो ये करते हैं रक्त प्लेटलेट्स, रक्त के स्कंदन में। अगर विटामिन आपसे पूछा जाता है तो विटामिन के होता है। नंबर 13 है, पीयूष ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? तो ये होती है मस्तिष्क में, इसे मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। नेक्स्ट है, साग में सबसे अधिक पाए जाने वाला धातु है, तो ये होता है लोहा यानी कि आयरन, या आप कह सकते हैं फेरस, जिसका प्रतीक चिन्ह एफ ई होता है। सिरके का रासायनिक नाम होता है, तो ये होता है एसिटिक एसिड, यानी कि इसमें एसिटिक अम्ल पाया जाता है। नेक्स्ट है, पदार्थ की चौथी अवस्था क्या होती है? तो प्लाज्मा। देखिए ठोस द्रव गैस तो 3 हो गई, चौथी प्लाज्मा और पांचवी होती है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। नेक्स्ट है, सबसे तेजी से बढ़ने वाला पौधा होता है, तो ये होता है यूकेलिप्टस।
यहाँ पर ये क्या है, ये यूकेलिप्टस होता है, यूकेलिप्टस। नेक्स्ट है एटीन, हास्य गैस का रासायनिक नाम होता है तो होता है नाइट्रस ऑक्साइड, यानी एन टू ओ इसका रासायनिक सूत्र होता है N two O, nitrous oxide. Next है साधारण नमक का रासायनिक नाम होता है तो सोडियम क्लोराइड, यानी कि N A C L, sodium chloride. मधुमक्खियों का प्रजनन एवं प्रबंधन कहलाता है एपीकल्चर। तो यहाँ पर हमने आज के ट्वेंटी यानी कि बीस क्विज कंप्लीट किए हैं। इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।